स्वागत है बच्चों। अभी आप बारहवीं इतिहास का दूसरा चैप्टर राजा किसान और नगर पढ़ रहे हैं। आज का मैंने महत्वपूर्ण प्रश्न लिया है, मौर्य प्रशासन के प्रमुख अभिलक्षणों की चर्चा कीजिए। असोक के अभिलेखों में इनमें से कौन कौन से तत्वों के प्रमाण मिलते हैं, जिसे 500 शब्दों में उत्तर दे देना है। देखिए बच्चों, उत्तर सजाते हैं। उत्तर, मौर्य वंश बराबर 321 ईसा पूर्व से एक सौ पचासी ईसा पूर्व। मौर्य वंश के संस्थापक बराबर चंद्रगुप्त मौर्य, और चंद्रगुप्त मौर्य का पोता कौन था? अशोक। अशोक का शासन था दो सौ बहत्तर या दो सौ अड़सठ से दो सौ इकतीस ईसा पूर्व। ये जितने भी हैं सभी जो है महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव हैं, आपके आते हैं हमेशा परीक्षा में कि मौर्य वंश के संस्थापक कौन थे, मौर्य वंश का अंत कब हुआ, चंद्रगुप्त कब गद्दी पर बैठा, अशोक का राज्यारोहण कब हुआ। और आप जो है चित्र में देख सकते हैं विशाल मौर्य साम्राज्य के प्रतीक राजा अशोक का प्रतीक स्तूप का चार सिंह वाले, जिसका अभी भी महत्व है। मगध के विकास के साथ साथ मौर्य साम्राज्य राज्य का उदय हुआ। मौर्य साम्राज्य के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य थे। इसका शासन पश्चिमी उत्तर में अफगानिस्तान और बलूचिस्तान तक फैला था। इनके पुत्र अशोक ने, जिन्हें आरंभिक भारत का सर्वप्रसिद्ध शासक माना जा सकता है, कलिंग आधुनिक उड़ीसा पर विजय प्राप्त की। मौर्य वंश एक बहुत विशाल साम्राज्य था। मौर्य सम, मौर्य साम्राज्य के या प्रशासन के प्रमुख अभिलक्षण इस प्रकार हैं। मौर्य यहाँ दो बार हो गया, एक बार लिखना है बच्चों। चलिए पॉइंट में सजाते हैं। आप जानते हैं कि इंटर के छात्र हैं, पॉइंट में उत्तर देना है। राजनीतिक केंद्र, मौर्य साम्राज्य के पांच प्रमुख राजनीतिक केंद्र थे। इसकी राजधानी पाटलिपुत्र और चार प्रांतीय केंद्र तक्षशिला, उज्जैनी, तोसली और स्वर्णगिरी, इन सब का उल्लेख अशोक के अभिलेखों में किया गया है। अशोक के अभिलेख में किया गया है। यदि हम इन अभिलेखों का परीक्षण करें तो पता चलता है कि आधुनिक पाकिस्तान के पश्चिमी उत्तर सीमा प्रांत से लेकर आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और उत्तराखंड तक हर स्थान पर एक जैसे संदेश उत्कीर्ण थे। अगला पॉइंट है बच्चों, दूसरा पॉइंट है असमान शासन व्यवस्था। साम्राज्य में शामिल क्षेत्र बड़े विविध और भिन्न भिन्न प्रकार के थे। कहाँ अफगानिस्तान के पहाड़ी क्षेत्र और कहाँ उड़ीसा के तटवर्ती क्षेत्र, अर्थात समान शासन व्यवस्था नहीं थी। कोई पथरीला था, कोई जमीनी था। तीसरा पॉइंट है बच्चों, प्रशासनिक केंद्रों का चयन। यह संभव है कि सबसे पहले प्रबल प्रशासनिक नियंत्रण साम्राज्य की राजधानी तथा उसके आसपास के प्रांतीय केंद्रों पर रहा हो। इन केंद्रों का चयन बड़े ध्यान से किया गया। तक्षशिला और उज्जैनी दोनों लंबी दूरी वाले महत्वपूर्ण व्यापार मार्ग पर स्थित थे, जबकि स्वर्णगिरी अर्थात सोने के पहाड़ कर्नाटक में सोने की खदान के लिए उपयोगी थी।
चौथा पॉइंट है बच्चों, मार्ग या परिवहन की व्यवस्था। साम्राज्य संचालन के लिए भूमि और नदियां दोनों मार्गों से आवागमन बना रहना अत्यंत आवश्यक था। राजधानी से प्रांतों तक जाने में कई सप्ताह या महीनों का समय लग जाता होगा। इसका अर्थ यह है कि यात्रियों के लिए खान पान की व्यवस्था और उनकी और उनकी सुरक्षा भी करनी पड़ती होगी। ये था आपका जो है राजमार्ग। पांचवा, सैनिक व्यवस्था। मौर्य साम्राज्य में सैनिक दो प्रकार के होते थे, थल सेना, जल सेना। मेगास्थनीज ने सैनिक गतिविधियों के संचालन के लिए एक समिति और छह उप समितियों का उल्लेख किया है। इनमें से एक का काम नौसेना का संचालन करना था। नौ मतलब नाव। दूसरी यातायात और खान पान का संचालन करती थी। तीसरी का काम पैदल सैनिकों का संचालन, चौथी का अश्वारोहियों घोड़े वाले, पांचवी का रथारोहियों रथ वाले और छठी का काम हाथियों का संचालन करना था। दूसरी उप समिति का दायित्व विभिन्न प्रकार का था। उपकरणों के ढोने के लिए बैलगाड़ियों की व्यवस्था, सैनिकों के लिए भोजन और जानवरों के लिए चारे की व्यवस्था करना था। सैनिकों की देखभाल के लिए सेवकों और शिल्पकारों की नियुक्ति भी की जाती थी। छठा पॉइंट है बच्चों, अधिकारियों के कार्य। मेगास्थनीज के विवरण का अंश है, पता चलता है समाज के महान अधिकारियों में से कुछ नदियों की देखरेख और भूमि मापन का काम करते हैं, जैसा कि मिस्र में होता था। कुछ प्रमुख नहरों में से उपनहरों के लिए छोड़े जाने वाले पानी के मुख्य द्वार का निरीक्षण करते हैं ताकि हर स्थान पर पानी की समान पूर्ति हो सके। यही अधिकारियों का संचालन करते हैं और शिकारियों की कृत्यों के आधार पर उन्हें इनाम या दंड देते हैं। वे कर वसूली करते हैं और भूमि से जुड़े सभी व्यवसाय का निरीक्षण करते हैं। साथ ही लकड़हारों, बड़ई, लोहारों और खननकर्ताओं का भी निरीक्षण करते हैं। सातवां पॉइंट है बच्चों, अखंड बनाने का रास्ता। अशोक ने अपने साम्राज्य को अखंड बनाए रखने का प्रयास किया। ऐसा उन्होंने धर्म के प्रचार द्वारा भी किया। जैसा कि पता चलता है अशोक के अनुसार धर्म, उसकी नीति थी धर्म के माध्यम से लोगों का जीवन इस संसार में और इसके बाद के संसार में अच्छा रहेगा। धर्म के प्रचार के लिए धम्म महामात नाम से विशेष अधिकारियों की नियुक्ति की। ये था आपका मौर्य साम्राज्य के प्रशासन की अभिलक्षण। ये कैसा लगा वीडियो ज़रूर हमें कमेंट करके बतावें। बहुत बहुत धन्यवाद।